राजस्थान विधानसभा चुनाव परिणामों के बाद नागौर जिले की परबतसर से बहुत ही शानदार जीत दर्ज करने वाले राजस्थान के सबसे युवा विधायक रामनिवास गावड़िया जी हैं, जिन्होंने आज यानी 29 दिसंबर को परबतसर की जनता का आभार जताने के लिए जन आशीर्वाद यात्रा निकाली है परबतसर शहर में, जो सुबह गणेश जी मंदिर से शुरू होकर शहर के विभिन्न चौराहों से होते हुए बड़ला बालाजी के यहाँ पर पहुंची है, जिसमें अपार जन सैलाब हम सबने सुबह चार घंटे से देख रहे हैं। विधायक महोदय, आपको सबसे पहले तो जीत की बधाई, और किस तरीके का अपार जन समर्थन परबतसर की जनता ने आपको दिया?
सर्वप्रथम मैं JVP Media का धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने हमेशा जो सही जनप्रतिनिधि है या जो जनता के बीच में जिन जिन्होंने काम किया, उनकी आवाज़ को प्रखर रूप से पूरे राजस्थान में उठाया, उसके लिए मैं JVP Media और उनकी पूरी टीम को बधाई देता हूँ। आज सुबह से जो जोश और माहौल आप लोगों ने देखा, निश्चित रूप से जीतने के बाद लगातार क्षेत्र से फ़ोन कॉल्स आ रहे थे, मैसेज आ रहे थे कि हम लोग एक नई ऊर्जा और उत्साह और उमंग के साथ इस परबतसर विधानसभा और इस परबतसर शहर में विजय जुलूस निकालना चाह रहे हैं। और उन सभी कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं और नेताओं के मार्गदर्शन से हम लोगों ने आज सुबह से गणेश मंदिर से ये जो विजय जुलूस यात्रा निकाली और जिस तरह से हम लोगों को लोगों का जो आशीर्वाद और प्यार मिला, उससे देखकर लगता है कि निश्चित रूप से जो पिछले दिनों विधानसभा चुनाव में हमें जीत मिली है, उसका ये दोबारा से हम लोगों को जो आशीर्वाद आज देखने को मिला, हम लोगों पे जो प्यार और आशीर्वाद जो जनता ने दिया, इससे लगता है कि जनता ने हम लोगों को अपने दिल में बिठा लिया है। और निश्चित रूप से आने वाले पाँच साल मैं भी एक कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में और इस परबतसर विधानसभा के बेटे और भाई के रूप में इनके बीच में रहकर काम करूंगा और साल के तीन सौ पैंसठ दिन इस परबतसर विधानसभा के नौजवान, किसान और आम मजदूर की आवाज़ को उठाने के लिए मैं विधानसभा में प्रखर रूप से इनके राजनीतिक मुद्दे उठाऊंगा। और राजनीतिक मुद्दों की लड़ाई लड़ते हुए पिछले दस साल से जिस तरह से परबतसर विधानसभा का प्रत्येक व्यक्ति आज इस निरंकुश शासन का जो शिकार था, आज परबतसर विधानसभा का प्रत्येक व्यक्ति, गांव ढाणी में बैठा व्यक्ति ये कह रहा है कि पिछले दस पंद्रह सालों में जो राज हमारे परबतसर विधानसभा में रहा, उसकी मुक्ति के लिए जो हमने संकल्प लिया था और परबतसर में संकल्प रैली के माध्यम से जो कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं ने संकल्प लिया, राजस्थान विधानसभाओं में उस संकल्प को पूरा किया और आने वाले दिनों में परबतसर विधानसभा का प्रत्येक व्यक्ति एक खुली सांस ले सकेगा। यहाँ के प्रशासन और यहाँ के जो जनप्रतिनिधि है वो मिलकर इस परबतसर विधानसभा के राजनीतिक मुद्दों के साथ जन कल्याणकारी योजनाओं को ढाणी में बैठे प्रत्येक व्यक्ति तक और अंतिम छोर तक पहुँचाने का काम करेगा।
आप राजस्थान के सबसे युवा विधायक बने हैं, एक रिकॉर्ड बनाया है, तो युवा छात्र राजनीति से आप आए हैं, तो छात्र राजनीति करने वाले उन युवाओं के लिए राजनीति में कितना उज्जवल भविष्य मानते हैं और उन छोटे भाइयों के लिए आपका मैसेज?
देखिए, राजस्थान विश्वविद्यालय में जिसने छात्र राजनीति की, लगभग उनमें से जिन्होंने संगठन के प्रति ईमानदार रहे और जनता के बीच में और छात्रों के बीच में रहकर उनके मुद्दों की लड़ाई जिसने भी लड़ी, कांग्रेस पार्टी हो चाहे अन्य संगठन हो, हर किसी संगठन ने राजस्थान विश्वविद्यालय में छात्र राजनीति करने वाले को मौका दिया और जनता के बीच में रहकर जिन्होंने भी काम किया उन लोगों को हमेशा आज आज भी जो नहीं अभी राजस्थान विधानसभा के सदस्य हैं उनमें आप देख सकते हैं कि कितने लोग राजस्थान विश्वविद्यालय में छात्र राजनीति कर निकले हैं। उनमें से आज विधानसभा चुनाव में जो जीत कर आए हैं, हम लोगों का यही संदेश है नौजवानों के लिए कि जिस भी क्षेत्र में जाए, चाहे वो शिक्षा हो, चाहे चिकित्सा हो, चाहे राजनीति का क्षेत्र हो, आप उसमें ईमानदारी से अपने लक्ष्य को प्रति ईमानदार रहते हुए एक संकल्प के साथ जिस कार्य को करेंगे, निश्चित रूप से आपको हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी। और मेरे नौजवान साथियों को मैं शुभकामनाएं देता हूं कि हर क्षेत्र में आप प्रदेश का, देश का और अपने गांव का नाम रोशन करें। धन्यवाद। राम राम साहब।